नमस्कार इन्वेस्टर्स वेलकम टू कमा इन्वेस्टर्स चैनल आज हम बात करेंगे औरजा गलूवल लिमिटेट के बारे में जिसने एक बहुत ही लंबा एक डाउनगेट ट्रेट दिखाया बहुत यादा नुकसान हो चुका है जो इन्वेस्टर्स थे जिन्होंने सोचा था कि काफी अच्छा एक अब मूवमेंट दिखाएगा मैंने इस पर आपको एक अप्टेट भी दिया था जिसमें मैं बता चुका हूँ कि यह डाउनगेट ट्रेट दिखाएगा और स्टैंपर जिसने भी अपनी इंट्री आउट कर ली होगी उनको काफी अच्छा प्रॉ उसके करीब पहुच चुका है और यह एक बहुत ही बुरी बात भी है बट मैं आपको इसमें बताता हूँ कि अपॉस्चुनिटी क्या बनती है विकास सभी लोग इसमें अपॉस्चुटी देख रहे हैं क्योंकि एकदम डैप्ट फरी कंपनी है एक काफी अच्छी बन सकती आगे जलके मल्टी बैगर तो उसके लिए फिलाल हमें क्या करना चाहिए एक सौट टम प्रैसिंग एक यर के टार्गेट को लेकर या एक मन्त के टार्गेट को लेकर हमें इसमें क्या बनाना चाहिए अपना एक अपॉस्चुटी वो आज देखेंगे जो होल्ड किये हैं उ क्योंकि एक कह सकते हैं minimum growth है बट यह फिर भी positive point है यह growth फिर भी दिखा रहा है अगर बात करें इसकी हम जो main pivot levels है तो वह भी फिलाल ब्लॉक हो चुके है विकॉफ यह अपने सबसे lower circuit सबसे lower support पे ट्रेड कर रहा है चलिए आपको मैं वह भी दिखा देता हूं एंड इस पर पॉच्योटी फिलाल जो बनती है क्योंकि जब price नीचे आता है तो पॉच्योटी बहुत बनती है कि stock पर जो कि fundamentally strong होता है और यह strong fundamentally strong है एंड बट इसमें जो फिलाल एक technical analysis और technical चीजे जो downgrade trend देखने को मिलना है उस पर हम बात करेंगे fundamentally तो आप सब जानते हैं stock काफी अच् बट इसका price आप देखें तो lower circuit मार चुका है and यह because of इसके जो अंदर की companies की ख़बर है और अंदर की companies की problems उनकी वज़े से यह हमको देखने को मिल रहा है and अगर हम अपने बात करें तो देखें एक बहुती महतुपूर्पूर्ट चीज आप देखने को मिली है कि यह इसका last support बना हुआ है इस जगहें पर अगर यह इसको break करता है फिलाल यह pass पहुंच अगर इसको break करता है तो बहुती लंबा हमको downward circuit देखने को मिल सकता है तो इसलिए मेरा यह कहना होगा कि इस point को break यह ना करें हमें बगवान से यही प्रात्ना करनी होगी इस time पी कि वही हमको इस करनल बाइंग अपोश्योटी की तो आप कुछ दिन रुखिए इसको देखे यहां पर अगर यह इस लेविल को break ना करके का movement दिखाता है तो आप इसको buy कर सकते हैं अच्छा कासा एक दो रुपए चार रुपए का profit बनाके बाहर भी निकल सकते हैं एक long term नजरी से बता रह बना सकते हैं लेकिन 100 टम के लिए यह स्टॉक अगर आप सोच रहे हैं तो फिलाल इस जगहें पर थोड़ा देखना पड़ेगा इस जगहें को करके ऊपर अपर सर्किट मारता है उस टाम पर बाइंग करके इच्छा कासा profit बना सकते हैं मिलते हैं एकली वीडियो में घबरा करके अगर आपको वीडियो में थोड़ा भी इंफर्मेटिव लगा हो कि हाँ यह मेरे काम की वीडियो तो प्लीज लाइक दूस वीडियो और सब्सक्राइब इस चैनल फॉर मोर अपडेट्स और मोर स्टॉक्स जो मैं आगे चलके लाता रहूंगा आपके लिए तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो शुक्रिया आद आप